अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए unique style chicken cheese roll paratha की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है और बहुत ही मज़ेदार बनके तैयार होते हैं। आपने किसी रेस्टोरेंट में भी इस टाइप के रोल पराठा नहीं खाए होंगे और जिसको आप घर में बहुत आसानी से बना सकते हैं और बहुत सिंपल सी रेसिपी के साथ। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। इससे आने वाली मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए होगा बोनलेस चिकन। इधर मैंने लिया है 600 ग्राम्स के बराबर और उसको मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है। ये देखिए, थोड़े बड़े क्यूब्स कट करे हैं। तो इस तरह से आपने इसको कट कर लेना है। इसके बाद हम इसको मैरिनेट करेंगे। तो इसके लिए मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी दही आधा कप के बराबर। रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे इसमें वन एंड हाफ टी स्पून। ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे वन टीस्पून। हल्दी पाउडर ऐड करेंगे हाफ टी स्पून। गरम मसाला ऐड करेंगे इसके अंदर हाफ टी स्पून। नमक ऐड करेंगे वन टीस्पून। और इसके अंदर मैं ऐड कर दूंगी लहसुन अदरक का पेस्ट वन टेबलस्पून के बराबर। फिर मैं इसके अंदर ऐड करूंगी सिरका वन टेबलस्पून के बराबर। आप लोग चाहें तो लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं। इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। और मिक्स करने के बाद आप इसको मैरिनेट कर सकते हैं एक या दो घंटे के लिए। जितना अच्छा टाइम देंगे उतना अच्छा बन के तैयार होता है ये चिकन। और अगर आपके पास कम टाइम है तो आप आधा घंटा भी मैरिनेट करने के बाद इसको पका सकते हैं। तो यहाँ पे बस इसको मैं मैरिनेट करूँगी एक घंटे के लिए। इतने हम पराठों का डो बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने मैदा लिया है ढाई कप के बराबर। इसके अंदर मैं ऐड करूँगी नमक वन टीस्पून। चीनी ऐड कर देंगे इसके अंदर वन टीस्पून। ऑयल ऐड करेंगे इसके अंदर टू टेबलस्पून के बराबर। इस सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथ से आपने अच्छी तरीके से ऑयल को मिक्स कर लेना है। उसके बाद थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसका एक अच्छा सा डो बना लेंगे। डो जो होगा इसका ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होगा ना ही बहुत ज़्यादा हार्ड होगा। इसको आपने मीडियम सा डो बना लेना, जिस तरह से आप लोग नॉर्मल घर का आटा गूंथते हैं उस तरह से। और इसका जब डो तैयार हो जाएगा तो इसको हम आधे घंटे के लिए रख देंगे कवर करके। अब आ जाते हैं चिकन की तरफ। तो चिकन हमारा मैरिनेट हो गया है तो उसको पका लेंगे। उसके लिए एक पैन ले लिया है, इसमें ऐड कर दिया है थ्री टेबल स्पून के बराबर कुकिंग ऑयल। तो सारा चिकन मैं इसी के अंदर ऐड कर दूंगी।
इसको हल्का सा मिक्स कर लेंगे और उसके बाद इसके अंदर मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी वन फोर्थ कप के बराबर और इसको कवर करके पकने के लिए छोड़ देंगे। पंद्रह से बीस मिनट में ये पक के तैयार हो जाएगा। तो बस जब इसका पानी अच्छे से ड्राई हो जाए तो आपने इसको चेक कर लेना है। तो देखिए पक गया है और बहुत अच्छे से गल गया है। अब आ जाते हैं इसके दूसरे स्टेप की तरफ। तो उसके लिए मैंने एक पैन ले लिया है, उसके अंदर ऐड कर दिया है टू टेबल स्पून के बराबर बटर। ये स्टेप ज़रूर कीजिएगा, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा बढ़ जाता है और बहुत ही मज़ेदार हो जाता है। तो बटर इसका मेल्ट हो गया है, इसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी प्याज। तो एक बड़ी साइज़ की प्याज ले ली थी, उसको मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया है, तो ये मैंने बटर में ऐड कर दी है। इसके बाद मैं इसके अंदर ऐड करूँगी शिमला मिर्च, मीडियम साइज़ की ली थी एक अदद, उसको भी मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया था। इसको बस हम हल्का सा फ्राई करेंगे, इसको गलाना नहीं है, बस हल्का सा फ्राई करना है इसको। एक अच्छी सी खुशबू आने लगे प्याज की और शिमला मिर्च की, इतना फ्राई करना है बस इसको। तो देखिए फ्राई हो गया। अब इसके बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे black pepper powder half teaspoon. फिर मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी red chilli powder half teaspoon. नमक ऐड कर देंगे इसके अंदर वन फोर टी स्पून के बराबर। इसको हल्का सा मिक्स कर लेंगे इस मसाले को। और फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी क्रीम। तो यहाँ पे मैंने फाइव टेबल स्पून के बराबर क्रीम ली है टेट्रा पैक की, तो ये ऐड कर देंगे इसके ऊपर और इसको भी मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। और फिर हम इसके अंदर चिकन ऐड कर देंगे जो हमने पका के रखा था, और चिकन को भी आपने अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार होता है ये चिकन, और आप देखें इतना अच्छा क्रीमी सा हो जाता है और बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल हो जाता है। अच्छा, मैंने इसको साइडों पे कर दिया है, इसके ऊपर हम डाल देंगे चीज़ साइडों पे करने के बाद। और चूल्हा भी मैंने बंद नहीं किया है तो वो ऑन ही है। तो इधर मैंने चेडर और मोज़रेला चीज़ लिया है, दोनों को मिक्स करके थोड़ा सा इसके ऊपर ऐड कर दिया है, क्योंकि चीज़ को हम इसी वक्त ऐड करेंगे ताकि वो अच्छे से मिक्स हो जाए इसके अंदर। फिर हम इसको स्मोक दे लेंगे और स्मोक देते वक्त मैंने इसका चूल्हा बंद कर दिया था। दस मिनट के बाद इसको चेक कर लेंगे, इसकी बहुत अच्छी खुशबू आ जाती है। और इसके बाद आपने हल्का सा बस इसको मिक्स कर देना। चीज़ जो था हमारा वो मेल्ट हो चुका है, तो आपने इसको बस हल्के से मिक्स कर लेना है। तो देखिए मज़ेदार सी हमारी रोल की फिलिंग रेडी हो गई है। देखिए चीज़ी सी और क्रीमी सी बहुत मज़ेदार सी बनके तैयार हुई है। अब इसके बाद हम बना लेते हैं पराठे।
तो आटा जो था हमारा वो रेडी हो गया है। इसको मैंने आधे घंटे के लिए रख दिया था, रेस्ट देना ज़रूरी है। तो आपने इसके पेड़े बना लेने हैं। इस आटे से मैंने छः रोल बनाए थे बड़े साइज़ के। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस साइज़ के रोल बना रहे हैं। मैंने बड़े साइज़ के बनाए थे और अगर आप छोटे साइज़ के बनाएंगे तो आप आठ रोल भी बना सकते हैं आराम से। तो बस इसका पेड़ा बना लिया है। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर लूँगी क्योंकि मैं बना रही हूँ बल वाले पराठे। तो ये वाला स्टेप करेंगे हम। इसके लिए थोड़ा सा बेल लिया है, उसके बाद इसके ऊपर हम थोड़ा सा घी लगा लेंगे और इसके बाद इसके ऊपर हम थोड़ा सा स्प्रिंकल करेंगे खुश्क मैदा। एक कट लगाएंगे इसके ऊपर इस तरह से और इसको रोल कर लेंगे, कौन सी बन जाएगी, इसी के अंदर इसकी लेयर्स आ जाती हैं। और जब ये कोन बन जाएगी तो इसके बाद आपने हल्के हाथ से इसको इस तरह से प्रेस कर देना है। तो इसी तरह से मैं सारे पेड़े बना के तैयार कर लूँगी। और पेड़े बनाने के बाद आपने इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट ज़रूर देना है और फिर हम इसके पराठे तैयार कर लेंगे। तो सबसे पहले मैंने एक पेड़ा ले लिया है जो सबसे पहले बनाया था, उसको हम बेल लेंगे। हल्का सा मैदा लगा के, बहुत ज़्यादा मैदा नहीं लगाइएगा। और तवा मैंने रख दिया था गरम करने के लिए, तवे पे इसको डाल देंगे और इसके बाद हल्का सा जब एक साइड से पक जाएगा तो इसको टर्न कर देंगे, दूसरी साइड से पका लेंगे। चंद सेकंड के बाद आपने इसको टर्न कर देना है और दूसरी साइड से साइड से आपने थोड़ा ज़्यादा पकाना है, हल्का सा कलर आ जाए इतना इसको पका लीजिएगा। और जब हल्का सा कलर आ जाएगा उसके बाद आपने घी डाल के इसको फ्राई कर लेना है। आपकी मर्ज़ी, आप लोग घी यूज़ करना चाहते हैं, बटर यूज़ करना चाहते हैं या फिर ऑयल, ही आपकी अपनी चॉइस है। या तो यहाँ पे मैं घी के पराठे बना रही हूँ, इससे थोड़े से क्रिस्पी और ख़स्ता बन के तैयार होते हैं और बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। तो देखिए इधर मैं पराठा फ्राई कर रही हूँ, इसी तरह से मैं सारे पराठे बना के तैयार कर लूँगी। बहुत ही ख़स्ता और मज़ेदार बन के तैयार होते हैं ये पराठे। अब आ जाते हैं इसके सॉस की तरफ। तो उसके लिए मैंने मेयोनीज़ लिया है फाइव टेबल स्पून के बराबर। इसके अंदर मैं ये ग्रीन चटनी क्यूब्स ऐड कर रही हूँ। ये मैं बनाना सिखा चुकी हूँ, आई बटन में इसकी रेसिपी ऐड कर दूँगी, आप लोग यहाँ से देख लीजिएगा। ये अगर आपके पास फ्रीज़र में रखे हुए हैं बने हुए तो लाइफ थोड़ी सी इजी हो जाती है, रायता वगैरह बहुत जल्दी तैयार हो जाता है। तो बस मेरे पास ये था रखा हुआ, तो मैं इसी से इसका एक सॉस तैयार कर लिया है मैंने, जो रोल के अंदर हम इस्तेमाल करेंगे। तो बस मेयोनीज़ के अंदर इसको मिक्स किया है और कुछ भी ऐड नहीं किया है इसके अंदर, ये चटनी क्यूब ही ऐड करे हैं। एक पराठा ले लेंगे और रोल को असेंबल करेंगे। तो उसके लिए मैंने सैलेड लीफ लिया है, वो रख देंगे इसके ऊपर। और इसके अंदर प्याज वगैरह कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सारी चीज़ें हमने इसकी फिलिंग के अंदर ही ऐड कर दी थी। तो देखिए चिकन के पीसेस हम इस तरह से रख देंगे फिलिंग के साथ, मतलब प्याज और शिमला मिर्च के साथ ही रखिएगा, उसके साथ इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और इसके बाद इसके ऊपर हम डाल देंगे सॉस।
तो बस आपने सॉस डाल देना है और ये अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ऐड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा जैसे आपको पसंद हो। सॉस ऐड करने के बाद इसको हमने इस तरह से रोल कर देना है। बहुत ही फिलिंग बन के तैयार होते हैं ये रोल और बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। आप लोग ट्राई करें तो इसका फीडबैक ज़रूर दीजिएगा मुझे।
आज मैं आप लोगों के लिए crispy व्यूअर्स अगर आप।
सो चिकन डोनट्स की रेसिपी लेकर आई हूँ और आज ये रेसिपी में मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताऊँगी और इसके साथ एक बहुत ही मज़ेदार सा चीज़ सॉस बनाना बताऊँगी। गार्लिक चीज़ सॉस बनाना बताएँगे जो कि बहुत ही मज़ेदार बनता है और ये डोनट्स बच्चों को और बड़ों को सबको बहुत पसंद आएंगे। इसको बना के आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इधर हमें चिकन चाहिए होगा 250 ग्राम्स के बराबर। उसको हम चॉपर में ऐड कर देंगे। उसको मैंने छोटा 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 कट कर लिया था। इसके बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे ग्रीन अनियन, आलू की प्याज है आधा कप के बराबर। वाइट और ग्रीन पार्ट दोनों लिया है मैंने। ब्रेड क्रम्स ऐड कर देंगे फाइव टेबल स्पून के बराबर। ये ना हो आपके पास तो दो स्लाइसेस भी ऐड कर सकते हैं। फिर हम ऐड करेंगे आलू, एक अदद आलू है मीडियम साइज़ का, उसको मैंने बॉईल कर लिया था, वो ऐड कर देंगे इसके अंदर। एक अदद अंडा ऐड करेंगे इसके अंदर। जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे इसके अंदर वन टीस्पून के बराबर। रेड चिली पाउडर ऐड करूँगी इसमें one teaspoon. Black pepper powder add करेंगे इसके अंदर वन टीस्पून। सॉल्ट ऐड करेंगे इसके अंदर वन टीस्पून। अब इन तमाम चीज़ों को चॉपर में पीस लेंगे अच्छी तरीके से। फ़ाइन पेस्ट बनाना है हमें इसका। तो देखिए इसको मैंने पीस लिया, ये कुछ इस तरह से होगा, थोड़ा सा पतला होगा इस तरह से। अब डोनट्स बनाने के लिए हमें चाहिए होगा पाइपिंग बैग, उसको हम कट कर लेंगे आगे से इस तरह से। एक गिलास ले लिया है, उसके अंदर हम पाइपिंग बैग इस तरह से लगा लेंगे तो ये पेस्ट ऐड करना हमें इजी हो जाएगा। देखें इस तरह से ये सारा पेस्ट जो है हम इसके अंदर डाल देंगे और इसके बाद इसको निकाल लेंगे इस तरह से। अब इधर मैंने एक ट्रे ले ली है, इसके ऊपर मैंने रख दिया था बटर पेपर और इसके ऊपर हम इस तरह से पाइप कर लेंगे, इस तरह से राउंड बना लेंगे। साइज़ आपके ऊपर डिपेंड करता है, बड़ा बनाना चाहते हैं तो बड़े साइज़ की भी बना सकते हैं और छोटे साइज़ की भी बना सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। तो देखिए मैं इसी तरह से पाइप कर लूँगी। बहुत आसान तरीका है, इसमें आपके हाथ वगैरह भी गंदे नहीं होते। आराम से आप पाइप करके इसको फ्रिज में रख दीजिएगा, फ्रीज़र में रख दीजिएगा दो से तीन घंटे के लिए, ताकि अच्छे से सेट हो जाएँ। और देखिए इसकी जो ऊपर का टॉप है उसको हम थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे। तो थोड़ा सा ऑयल ले लिया है मैंने, फिंगर पे लगा के इसको मैं स्मूथ कर रही हूँ। ये देखिए इस तरह से। इसके बाद मैं इसको फ्रीज़र में रख दूँगी दो से तीन घंटे के लिए ताकि अच्छे से सेट हो जाए।
अब इसका हम चीज़ सॉस तैयार कर लेते हैं। उसके लिए हमें दूध चाहिए होगा वन फोर्थ कप के बराबर। अभी मैंने सॉस पैन चूल्हे पर रखा है लेकिन ऑन नहीं किया है। लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे इसके अंदर वन टीस्पून। चीनी ऐड करेंगे वन टीस्पून के बराबर। और फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे नमक हाफ़ टी स्पून के बराबर। ये ऐड करने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी mayonnaise two tablespoon. Mayonnaise add करने के बाद इसमें हम ऐड कर देंगे चीज़ स्लाइसेस, दो अदद लिए हैं मैंने। रेगुलर चीज़ है, अगर आप लोग चेडर चीज़ यूज़ कर रहे हैं तो फिर सॉल्ट आप कम ऐड कीजिएगा, इसके अंदर ज़्यादा नहीं ऐड कीजिएगा। तो बस हम इसको मिक्स करेंगे, फ्लेम मैंने ऑन कर दी है और लो मीडियम फ्लेम पे हम इसको कुक करेंगे। तकरीबन एक से दो मिनट में बहुत अच्छे से पक जाता है और हल्का सा थिक होगा, उसके बाद हम इसका फ्लेम ऑफ कर देंगे, उसको ठंडा करने के लिए रख देंगे। तो देखिए रेडी हो गया है। और डोनट्स जो हैं हमारे सेट हो गए हैं, इसको मैंने दो से तीन घंटे के लिए रख दिया था फ्रीज़र के अंदर। तो देखिए इस तरह से सेट हो गए हैं, पूरे जम गए हैं अच्छी तरीके से। अब इसकी हम कोटिंग कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है, उसके अंदर सबसे पहले हम इसको डिप करेंगे इस तरह से, अच्छे से कोट कर लेंगे। और उसके बाद अंडा ले लिया था मैंने, उसको फेंट लिया है, उसके अंदर डिप करेंगे। फिर हम इस पर लगा देंगे ब्रेड क्रम्स, देखिए इस तरह से। और इसकी हमने एक ही कोटिंग करनी है। अच्छी तरीके से ब्रेड क्रम्स लगा लेंगे। इसी तरह से मैं सारे जो डोनट्स हैं उनको मैं क्रम्स लगा के रख लूँगी। और क्रम्स लगाने के बाद आप इसको दोबारा से फ्रीज़र में रख सकते हैं या डायरेक्टली आप इसको ज़िप लॉक बैग में डाल सकते हैं, क्योंकि ये जमे हुए हैंगे तो आराम से आप इसको किसी भी ज़िप लॉक बैग में डाल के रख सकते हैं। तो देखिए अब इसको हम फ्राई कर लेंगे। तो इसको आपने डीप फ्राई कर लेना है इस तरह से। लो मीडियम फ्लेम पे फ्राई कीजिएगा क्योंकि ये अंदर से जमे हुए हैं, इस वजह से मैं कह रही हूँ। और ज़्यादा हाई फ्लेम पे इसको फ्राई नहीं कीजिएगा। तकरीबन दो से तीन मिनट लगते हैं इसको फ्राई होने में। एक मिनट में एक एक तरफ इसके कलर आ जाएगा हल्का सा लाइट गोल्डन ब्राउन कलर। उसके बाद आपने इसको टर्न कर लेना है, दूसरी तरफ से भी इसको पका लेना है। दो से तीन मिनट लगते हैं इसको फ्राई होने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो देखिए अच्छा सा कलर आ गया, अब इसको हम निकाल लेंगे। तो देखिए बस इसको मैं निकाल रही हूँ। इसको आप बना के अपने बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार बनते हैं, बहुत लाइट बनते हैं और खाने में बहुत ही मज़ेदार होते हैं। इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा मुझे। और इसका सॉस ज़रूर बनाइएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। बहुत ही मज़ेदार ये सॉस बन के तैयार होता है। तो देखिए इसका फाइनल लुक। और इसको ट्राई करें इस रेसिपी को, तो इसकी एक पिक्चर मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा Instagram पे।
वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार से crispy chicken sandwich की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है और ये बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार होते हैं चिकन सैंडविचेस।
सो व्यूअर्स।
इसको आप बना के अपने बच्चों को लंच में दे सकते हैं। इसके अलावा घर में आप डिनर्स वगैरह पे भी इसको बना के एंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि एक कंप्लीट मील है ये। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने चिकन लिया है 500 ग्राम्स के बराबर और ये ब्रेस्ट पीसेस थे तो उसको मैंने स्ट्रिप्स में कट कर लिया है इस तरह से।
ये देखिए इस तरह से आपने बस कट कर लेना है उसको। अब इसको हम मैरिनेट कर लेंगे। तो इसके लिए मैं सबसे पहले ऐड करूँगी red chilli powder one and half teaspoon के बराबर। नमक ऐड करेंगे वन टीस्पून। काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे इसमें वन टीस्पून। लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे one and half teaspoon. Hot sauce add करेंगे इसके अंदर one and half tablespoon. Mustard paste add कर लेंगे इसके अंदर वन टेबल स्पून के बराबर। ये ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। पेस्ट ना हो तो आप पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। सोया सॉस ऐड कर देंगे इसके अंदर two tablespoon. Vinegar add करेंगे वन टीस्पून के बराबर। अब इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद आपने इसको आधे घंटे के लिए रख देना, ये इसका मैरिनेशन टाइम है, या फिर आप थोड़े ज़्यादा देर के लिए भी रख सकते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो बस थोड़ी देर के लिए ज़रूर रखिएगा इसको, क्योंकि मैरिनेट करने से ये चिकन बहुत अच्छा बन के तैयार होता है। आधा घंटा हो गया है, अब इसकी हम कोटिंग कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने मैदा लिया है एक कप के बराबर, और सबसे पहले चिकन का पीस लेंगे, मैदे में इसको कोट कर लेंगे अच्छी तरीके से। फिर हम इसको अंडे में डिप करेंगे और उसके बाद हम लगा देंगे इसके ऊपर ब्रेड क्रम्स। अच्छा, इधर जो मैंने चिकन स्ट्रिप्स में कट किया हुआ है तो मैंने ये अपने सैंडविचेस को देख के कट किया था। मतलब मेरे पास जो ब्रेड थी वो लोफ शेप में थी और बड़े साइज़ के बंस थे मेरे पास, तो मैंने उसको देख के कट किया था। आपके पास जिस साइज़ की भी बंस हो आप उस हिसाब से इसको कट कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैंने ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया था। अब इसको हमने डायरेक्टली फ्राई कर लेना है और इसको हम इतनी देर तक फ्राई करेंगे कि एक अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए इसके ऊपर, और चिकन ये बहुत जल्दी पक के तैयार हो जाता है। मुश्किल से छः से सात मिनट लगेंगे इसको फ्राई होने में और ये रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए, बस इसको हमने थोड़ा सा टर्न कर देना है, दूसरी तरफ से भी अच्छा सा कलर आ जाए और ये बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार होती है चिकन और बहुत ज़्यादा टेंडर भी बनती है। तो देखिए इस पर कलर आ गया, छः से सात मिनट लगे थे इसमें, ये फ्राई हो जाती है बहुत अच्छे से। अब इसको हम निकाल लेंगे और तमाम चिकन में इसी तरह से फ्राई कर लूँगी। अब अपने सैंडविच को असेंबल कर लेते हैं। इसके लिए मैंने लोफ ब्रेड ली है, ये बड़े साइज़ की ब्रेड है, तो इसलिए मैंने आपको कहा था कि आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चिकन के पीसेस को कट कर सकते हैं। तो बस इसको हम कट कर लेंगे और सबसे पहले मैं लगा लूँगी मेयोनीज़। इसको थोड़ा सा स्प्रेड कर लेंगे इसके ऊपर मेयोनीज़, या फिर आप कोई भी अपने पसंद का सॉस इसके अंदर लगा सकते हैं। इसको असेंबल आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कर सकते हैं। जो जो चीज़ें आपको पसंद है सैंडविच के अंदर वो सब चीज़ें आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। इधर मैं ऐड कर रही हूँ इसके ऊपर सैलड लीफ। उसके बाद हम रख देंगे इसके ऊपर चिकन का ये पीस।
ये देखिए, इस तरह से आपने पीसेस को एडजस्ट करके रख देना है इसके ऊपर। अब थोड़ा सा केचप ऐड कर देंगे इसके ऊपर और फिर थोड़ा सा मेयोनीज़। इसके बाद इसके ऊपर मैं ऐड करूँगी सैलेड लीव ही ऐड करूँगी, लेकिन उसको मैंने कट कर लिया था। अच्छा, इसके अंदर मैंने ज़्यादा कोई वेजिस वगैरह ऐड नहीं करी हैं, अगर आपको अच्छी लगती हैं तो आप ज़रूर ऐड कर सकते हैं। तो देखिए हमारा ये सैंडविच रेडी हो गया और ये जो मैंने आपको रेसिपी दी है इससे आप छः से सात सैंडविचेस बना के रेडी कर सकते हैं। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो।
वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार सी क्रिस्पी फ्राइड चिकन की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे बनाना बेहद आसान है और बहुत आसान तरीके से मैं आपको ये घर में बनाना बताऊँगी। रेस्टोरेंट से भी अच्छी चिकन बना सकते हैं आप घर के अंदर और ये बच्चे बड़े सभी खाना बहुत पसंद करते हैं, बहुत देर तक क्रिस्पी रहती है। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए होंगे चिकन लेग पीस 500 ग्राम्स के बराबर हैं, ये ले लिए थे मैंने। और इसके अंदर हम ऐड कर देंगे रेड चिली पाउडर वन टीस्पून के बराबर, चिकन पाउडर ऐड करेंगे वन टीस्पून, सॉल्ट ऐड कर देंगे इसमें one teaspoon, garlic powder add करेंगे इसमें one teaspoon, ginger powder add करेंगे इसमें वन टीस्पून, ऑरिगेनो ऐड करेंगे इसमें वन टीस्पून। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे सोया सॉस वन टेबलस्पून के बराबर। और इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। सारे मसाले अच्छी तरीके से आपने रब कर देने हैं चिकन के ऊपर। इधर मैंने लेग पीस लिए हैं, आप लोग चाहें तो नॉर्मल चिकन के जो पीसेस होते हैं वो भी ले सकते हैं बड़े साइज़ के। तो बस आपने सारे मसाले अच्छी तरीके से चिकन पे लगा देने हैं। इसके बाद आप इसको रख सकते हैं एक से डेढ़ घंटे के लिए, मैरिनेशन टाइम है इसका। अब इसकी हम कोटिंग तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए हमें चाहिए होगा मैदा एक कप के बराबर, और इसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी कॉर्नफ्लेक्स। तो इसके अंदर मैंने कॉर्नफ्लेक्स लिए थे और इसको मैंने चूरा कर लिया है, थोड़ा बारीक बारीक से हम लोगों ने चूरा कर लिया है। आधा कप के बराबर हैं ये। ये हम मैदे के अंदर ऐड कर देंगे और इसी से कोटिंग बहुत मज़ेदार सी बनती है और क्रिस्पी बनती है। इसके अंदर हम सॉल्ट ऐड कर देंगे वन टीस्पून के बराबर, रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे इसमें one teaspoon, black pepper powder add करेंगे इसके अंदर वन टीस्पून के बराबर, ऑरिगेनो ऐड करेंगे इसमें वन टीस्पून। तो इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारी कोटिंग है जिसे हम यूज़ करेंगे चिकन को कोट करने में। बस इसको अच्छे से आपने मिक्स करना है और रख देना है। आप लोग चाहें तो इसको स्टोर भी कर सकते हैं एक महीने के लिए, आप इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं, तो ये बिल्कुल सही रहती है। अब आ जाते हैं हम कोटिंग के लिए हमें चाहिए होगा अंडा। अंडे के अंदर हम ऐड करेंगे एक अदद अंडा है, आधा कप पानी ले लिया है और इसको हमने फेंट लेना है अच्छी तरीके से।
तो देखिए इसको हमने पेट लिया है। चिकन को चेक कर लेते हैं, एक से डेढ़ घंटा हो जाए तो उसके बाद आप इसकी कोटिंग कर सकते हैं। तो चिकन ले लेंगे और इसके अलावा ये कोटिंग चाहिए हमें जो हमने तैयार करके रखी थी। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, चिकन पे लगा देना है ये ड्राई मिक्सचर इस तरह से। इसके बाद हम इस पर लगाएंगे अंडा। अंडा लगाने के बाद हमने दोबारा से ये मिक्सचर लगा देना है इसके ऊपर और अच्छी तरीके से आपने इसके ऊपर इसको इससे कोट कर देना है। इसी से ये बहुत अच्छी कोटिंग तैयार हो जाती है, बहुत मज़ेदार सी कोटिंग होती है ये। इसको हम डबल कोट करेंगे। अब दोबारा से हमने इस पर अंडा लगा देना है और दोबारा से हम ये कोटिंग लगा देंगे इसके ऊपर। तो ये देखिए इस तरह से मैं सारी चिकन के पीसेस को रेडी कर लूँगी। तो ये देखिए इस तरह से हो जाएगा ये। इसके बाद इसको हम फ्राई कर लेंगे। तो ऑयल मैंने गर्म करने के लिए रख दिया था कढ़ाई के अंदर और तेल जो है ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं होना चाहिए क्योंकि चिकन हमारा कच्चा है, इसको हमें पकाना है अच्छे से। मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करना है। तो चिकन के पीसेस मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं, इसको हम फ्राई कर लेंगे। और सारे पीसेस मैंने ऐड किए हैं, इसमें आपने चमचा नहीं चलाना जब तक कोटिंग जो है अच्छे से सेट ना हो जाए, मतलब पाँच से सात मिनट तक इसको इसी तरह से फ्राई होने दीजिएगा। उसके बाद आपने इसको टर्न कर देना है इस तरह से। सात से आठ मिनट के अंदर चिकन हमारा रेडी हो जाता है फ्राई होके। तो बस हम इसको इसी तरह से फ्राई होने देंगे। जब अच्छा सा कलर आ जाएगा तब हम इसको निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमारा मज़ेदार सा फ्राइड चिकन रेडी है। बहुत ही मज़ेदार बनता है, बहुत यूनिक सी रेसिपी है और सिंपल भी है। इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा, अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा मुझे। तो ये देखिए मैं आपको करीब से दिखा देती हूँ। और कॉर्नफ्लेक्स की वजह से इसका लुक बहुत अच्छा आता है और उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। इसको आप किसी भी सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं।
व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार से macaroni bread roll की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है, बहुत मज़ेदार बन के तैयार होते हैं।
इसे आप इवनिंग स्नैक के तौर पे ले सकते हैं या फिर अपने बच्चों को लंच में भी बना के दे सकते हैं और इसको आप बना के फ्रीज़ भी कर सकते हैं। काफ़ी दिन तक बिल्कुल सही रहते हैं और बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए एक पैन ले लिया है, इसमें ऐड कर दिया है वन टेबलस्पून कुकिंग ऑयल और उसके बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी जिंजर गार्लिक का पेस्ट वन टीस्पून के बराबर। इसको हल्का सा हम फ्राई कर लेंगे। इसके बाद इसके अंदर मैं ऐड कर दूंगी शिमला मिर्च, छोटी क्यूब्स में कटी हुई है ये, आधा कप के बराबर।
बंद गोभी ऐड कर देंगे आधा कप के बराबर और इसको हल्का सा फ्राई करेंगे चंद सेकंड के लिए। ये बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं, झटपट वाली रेसिपी है ये। बहुत हल्का सा फ्राई करेंगे इसको और इसके बाद मैं इसमें एक चिकन क्यूब ऐड कर दूंगी। फिर ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करेंगे हाफ टी स्पून। कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे इसके अंदर वन टीस्पून के बराबर। नमक ऐड करेंगे इसके अंदर वन फोर टीस्पून, क्योंकि हमने इसके अंदर क्यूब ऐड किया है उसके अंदर काफ़ी नमक होता है, इसलिए नमक कम ऐड करेंगे इसके अंदर। सोया सॉस ऐड करेंगे वन टेबलस्पून के बराबर और इसको हमने चंद सेकंड के लिए पका लेना है। चिकन क्यूब जो है वो अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए इसी के अंदर। आप इसको तोड़ लीजिएगा इस तरह से ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए वो सारा। हाई फ्लेम पे आपने इसको कुक करना है सिर्फ एक मिनट के लिए। फिर उसके बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी मैक्रोनी एक कप के बराबर। ये बॉईल होके मैंने मेजर किया है तो एक कप है। इस कच्ची मैंने ली थी आधा कप के बराबर, उसको मैंने बॉईल कर लिया था तो बॉईल होके वो एक कप हो गई हैं। अब मैक्रोनी ऐड करने के बाद हमने इसको बस हल्का सा ही पकाना है आधे मिनट के लिए ही। लास्ट में इसमें ऐड कर देंगे chilli garlic sauce three tablespoon के बराबर और इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से। बस आपने इसको मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा और इसको हम कम्प्लीटली ठंडा कर लेंगे। देखिए ये रेडी हो गया है। तो मैक्रोनीज जो थी हमारी ठंडी हो गई हैं और अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे मेयोनीज़ फोर टेबलस्पून के बराबर। मेयोनीज़ ऐड करने के बाद हम इसके अंदर चीज़ ऐड करेंगे। तो इधर मैंने मोज़रेला और चेडर लिया है आधा कप के बराबर। तो चीज़ आप लोग अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ऐड कर सकते हैं, ज़्यादा पसंद हो तो आप लोग ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। मैंने इसके अंदर सिर्फ आधा कप ऐड किया है और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। तो देखिए रोल्स का हमारा मिक्सचर जो है रेडी है, मज़ेदार सा। अब रोल्स बनाने के लिए हमें ब्रेड चाहिए होगी, तो ब्रेड के आप कुछ स्लाइसेस ले लीजिएगा और उसके हमने कॉर्नर्स कट कर लेने हैं। ब्रेड की कॉर्नर्स कट कर लीजिएगा और उसके बाद हमने क्या करना है, ब्रेड को हमने बेल लेना है। तो इस तरह से आपने हल्के हाथ से इसको बेल लेना है, इससे ये फ्लैट हो जाएगी और ज़्यादा फ्लेक्सिबल हो जाती है। तो देखिए सारी ब्रेड्स को मैं इसी तरह से बेल के कट करके रख लूँगी। तो देखिए रेडी है यहाँ पे ब्रेड। और उसके बाद क्या करेंगे, हमने जो ये फिलिंग बनाई थी वो हम सेंटर में रख देंगे। तकरीबन डेढ़ टेबल स्पून के बराबर रखी है फिलिंग मैंने। और इसको हमने सील करने के लिए हमें चाहिए होगा पानी। तो ये साइड पे पानी है, इसको आपने लगा लेना है फिंगर की मदद से या फिर ब्रश से लगा लीजिएगा। तो मैं इधर फिंगर से लगा रही हूँ और एक साइड पे लगाने के बाद आपने इसको इस तरह से बंद कर देना है और आपने इस तरह से सील कर देना है। ये देखिए हल्के हाथ से आपने इसको प्रेस करना है तो ये सील हो जाएगा बहुत अच्छे से। तो इसी तरह से मैं सारे रोल्स बना के रख लूँगी।
तो देखिए सारे रोल्स मैंने बना लिए हैं। अब इसकी कोटिंग के लिए हमें अंडे चाहिए होंगे, उसको मैंने फेंट लिया है और ब्रेड क्रम्स चाहिए होंगे इसको कोट करने के लिए। तो इसको हम इस तरह से पहले अंडे में डिप करेंगे और फिर ब्रेड क्रम्स लगा लेंगे इसके ऊपर। और ब्रेड क्रम्स लगाने के बाद आप इसको फ्रीज़ कर सकते हैं, फ्रीज़र में रख सकते हैं और जब दिल चाहे आपका तब आप इसको निकाल के फ्राई कीजिए और इन्जॉय कीजिए। तो देखिए सारे मैं इसी तरह से रेडी कर लूँगी और उसके बाद हम इसको ऑयल में फ्राई कर लेंगे। तो इधर मैं इसको शैलो फ्राई कर रही हूँ, आप लोग चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो इसको बस हम फ्राई कर लेंगे और इसमें हर चीज़ तो पकी हुई है तो आप लोग मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई कर सकते हैं। बस इसका, इसके ऊपर हमें कलर देना है, एक अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए। तो एक तरफ जब कलर आ जाएगा तो इसको टर्न कर देंगे, दूसरी तरफ से फ्राई कर लेंगे। तो अपनी मर्ज़ी का जो आपका कलर आ जाए वो उस उतना ही इसको फ्राई कीजिएगा और उसके बाद आप इसको निकाल लीजिएगा। तो देखिए फ्राई हो गए हैं, इसको हम निकाल लेंगे और आप इसको किसी भी सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार बनते हैं और मैक्रोनीज़ है इसके अंदर, वो तो सभी को पसंद होती हैं, बच्चे तो खासकर इसको बहुत इंजॉय करेंगे। और इसको बनाएं तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा मुझे। सो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।